आज इस वीडियो के माध्यम से मैं समाज पे या समाज की उस सोच पर एक कटाक्ष करना चाहती हूँ। अगर आप अग्री करें तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एक समय था जब महिलाएँ घर संभालती थी और पुरुष बाहर से कमा के लाते थे। घर कितने सुसज्जित रहते थे, हर चीज़ सिस्टमेटिक थी, टाइम पे भोजन, अच्छा और पौष्टिक भोजन, घर का माहौल इतना सात्विक, खूबसूरत, समय पर पूजा, सब कुछ हुआ करता था। समय बदला, अब लोगों ने सुख, शांति, घर के वैभव, पूजा पाठ, उन सबको सेकेंडरी रखना शुरू कर दिया। अब हर एक को पैसे का महत्व समझ में आने लगा। लोगों को लगा कि पैसे से बड़ा कुछ भी नहीं। अकेला व्यक्ति कमाएगा तो आधी इनकम, दो लोग कमाएँगे तो डबल इनकम। पैसे के लालच ने कहीं ना कहीं घरों की सुख, शांति, पूजा पाठ, संस्कार सबको कॉम्प्रोमाइज कर दिया। इस बात से कोई भी व्यक्ति डिसएग्री नहीं करेगा। आपको याद होगा, एक टाइम था जब पुरुष जब शादी करने जाते थे तो कहते थे कमाओ बीवी चाहिए, भैया मैं बिठा के नहीं खिला सकता। आज स्थिति ये आ गई है, लड़कियाँ और लड़के, स्त्री और पुरुष दोनों working हैं और उसी वजह से ना उनका घर संभल रहा है, ना उनके घर में टाइम से पूजा पाठ होती है। सुबह जैसे तैसे भागते दौड़ते कुछ मुंह में डाला ब्रेड बटर, ना पौष्टिक भोजन ही रहा है। उसके बाद में जब शाम को दोनों आते हैं, दोनों थक जाते हैं, ज़्यादातर बाहर से ऑर्डर कर लेते हैं। बाहर के भोजन में ना तो भाव होता है ना ही गुणवत्ता। आपने नोटिस किया कि पहले लोग इतने बीमार नहीं रहते थे। कारण, जब कोई स्त्री अपने परिवार के लिए भोजन बनाती है तो उसमें उसका भाव निहित होता है, उसका प्रेम निहित होता है। लेकिन जब वही भोजन आप बाहर से किसी और का बनाया हुआ खाते हैं तो वो उसके लिए बिजनेस है। उसका मकसद है कि बस ऑर्डर्स पूरे होने चाहिए। इन चीज़ों को अगर बहुत गौर से, बहुत डीपली महसूस किया जाए तो आप कंपेयर कर पाएंगे। आज से 30 साल, 40 साल पहले लोग इतने हेल्थ के इश्यूज से नहीं जूझ रहे थे जितना कि आज। अब लोग बाहर के खाने के एडिक्ट क्यों हो गए हैं? क्योंकि महिलाओं को खाना बनाना ही नहीं आता। उनसे अच्छा तो बाहर जो ठेले वाले खाना बनाते हैं, उनसे अच्छा भोजन तो वो बना लेते हैं। मैं कई लोगों को पर्सनली जानती हूँ जिन्होंने मुझसे कहा कि मेरी बीवी ऐसा खाना बनाती है कि उसको खाने के बाद मुझे वॉमिट करने का मन करता है। मैं झूठ नहीं कह रही हूँ, मैं अपने पर्सनल अनुभव शेयर कर रही हूँ। मैं मानती हूँ कोई बुराई नहीं है कमाने में, हर एक को हक है अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने का, अपनी ज़िंदगी में बदलाव लाने का। लेकिन कहीं ना कहीं इस सोच ने समाज की जो बुद्धिजीवी लोगों द्वारा बनाई गई एक प्रक्रिया थी जिससे समाज सुव्यवस्थित था, उसे हिला कर रख दिया है।
सारी जड़ हिलाकर रख दी है। ना संस्कार है, ना प्रेम है, ना टाइम पर भोजन है, ना पौष्टिक भोजन है और ना ही स्वास्थ्य है। कंक्लूजन अगर हम देखते हैं इन सारी चीज़ों का, तो इसका मतलब जो बुद्धिजीवी लोगों द्वारा बनाए गए नियम थे वो शानदार थे, बेमिसाल थे। उन्हें फॉलो करके लोग स्वस्थ भी थे, सुखी भी थे और थोड़ी सी इनकम में संतुष्ट भी थे। आज दो दो लोग कमाते हैं, लेकिन उसके बावजूद ना स्वस्थ हैं, ना संतुष्ट हैं, ना हेल्दी हैं, ब्रेन से ना शरीर से। विचार करने वाली बात ज़रूर है। पैसे को इतना महत्व देना कि अपना सब कुछ गवा बैठे सिर्फ चंद सिक्के कमाने के लिए। मैं ये नहीं कह रही हूं कि महिलाओं को घर में ही बैठ जाना चाहिए, लेकिन मैं ये ज़रूर कहूंगी कि व्यवस्था पहले वाली इससे बेटर थी। आप अगर चाहें तो इस व्यवस्था को बनाने के लिए थोड़े एफर्ट्स डाल सकते हैं। आप काम कीजिए, लेकिन अपने घर में टाइम पर पूजा, पौष्टिक भोजन, जो कि आपके शरीर की सबसे पहली नीड है, उसको आपको फुलफिल करने के लिए पूरे एफर्ट्स डालने होंगे। अपनी नींद कम कीजिए, आराम को महत्व मत दीजिए, कीजिए काम, लेकिन अपनी नींद को कॉम्प्रोमाइज़ कीजिए, ना कि अपने स्वास्थ्य को। अब डॉक्टरों ने एक और दिमाग में आपकी कीड़ा डाल दिया है कि कम से सात आठ घंटे की नींद होनी चाहिए हर व्यक्ति की। ऐसा नहीं है, हेल्दी नींद होनी चाहिए। चार पाँच घंटे की नींद भी सफिशिएंट होती है। अधिक सोना स्वास्थ्यवर्धक नहीं है, एक स्वस्थ नींद लेना स्वास्थ्यवर्धक है। जब आप सोएं तो वो नींद गहरी हो, आरामदायक हो। बहुत सारे लोग दो घंटे सोते हैं, वो उसी में पूरा अपने आप को रिफ्रेशमेंट जितना देना होता है दे चुके होते हैं। तो याद रखिए, इस वीडियो को बनाने के पीछे मकसद सिर्फ इतना है कि समाज में कुछ चीज़ें जो अस्त व्यस्त हो गई हैं उस पर समाज का ध्यान केंद्रित हो। कोशिश कीजिए कि अपने कामों को करने के साथ साथ दोनों लोग, प्रकृति और पुरुष, ऐसा सामंजस्य बनाएं कि आपका भोजन भी पौष्टिक हो, आपके घर में दोनों टाइम पूजा हो, आपका भोजन आपके हाथ से बना हुआ हो, ना कि मार्केट से मंगाया हुआ। I hope कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो। अगर पसंद नहीं आई तो मुझे माफ़ कीजिएगा, लेकिन मेरे मन में था तो सोचा आप लोगों से शेयर करूं। जय श्री राधे।